नमस्ते फ्रेंड्स, तो देखिए आज मार्केट ने क्या किया, तो देखेंगे तो यहाँ से मतलब मेरे को आज लग रहा था कि मार्केट थोड़े बहुत नीचे जाने का संभावना बन सकती है, लेकिन बैंक निफ्टी का थोड़े बहुत मेरे को नहीं लग रहा है कि मार्केट थोड़े बहुत नीचे जाएगा। लेकिन निफ्टी का जो लेवल मैंने सोचा था कि देखिए 23,555 यहाँ से थोड़े बहुत गिरावट बन सकती है, मेरे को अभी भी लग रहा है कि यहाँ से थोड़े बहुत गिरावट बन सकती है, ठीक है। लेकिन बैंक निफ्टी के मेरे को जो लेवल लग रहा है कि देखिए 50,222 इसके ऊपर ट्रेड कर ले, मतलब मेरा पहला वाला टारगेट क्या होगा आप लोग सभी जानते हैं कि 50,333, और दूसरा वाला जो टारगेट बनेगा वो बनेगा 50,444। तो मेरे को जैसे लग रहा है कि 50,333 का जो लेवल है वो तो आज आ, कर ही दिया, लेकिन मेरा जो दूसरा वाला टारगेट है वो 50,444 तक आने का संभावना है, और तीसरा टारगेट जो बन सकता है मार्केट के लिए आज तो 50,522 यहाँ तक बैंक निफ्टी आने का संभावना बन सकते हैं, तो इसके लिए तैयार रहे। और उसके साथ साथ देखिए मार्केट को ऐसे तरीके से बिहेवियर हम लोग कैसे तरीके से समझेंगे। देखिए हर बात मैं एक ही चीज़ बताता हूँ, देखिए निफ्टी का लेवल, बैंक निफ्टी का लेवल, ये सब लेवल देख के क्या लगता है कि मार्केट कहाँ तक जा सकता है। देखिए यहाँ पे क्यों हुआ, क्योंकि देखिए यहाँ पे ये जो लेवल था, आप एक बार इसको अच्छे तरीके से देख लेना तो आपको भी समझ में आ जाएगा कि देखिए 222 का जो लेवल है ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन था, तो ये रेजिस्टेंस जोन को जब भी तोड़ा तब क्या होगा, यहाँ से मार्केट थोड़ी बहुत ब्रेकआउट करेगा, और ब्रेकआउट करके कहाँ तक जा सकते हैं मार्केट, दोनों दोनों ही इसका टारगेट हो सकता है कि 50,222, मैंने बार बार बोला कि ये जब भी लेकर निकलेगा तो यहाँ से सीधा के सीधा टारगेट बन जाएगा 50,444 तक, और अभी तक 333 तक आया, लेकिन यहाँ पे थोड़ी बहुत वेट कर रहा है और इस लेवल का जब भी ब्रेकआउट होगा तो 444 तक आने का संभावना है। लेकिन मेरे को देखिए आज बैंक निफ्टी 50,522 यहाँ तक चला गया और यहाँ से थोड़े बहुत रिवर्सल प्लान हो सकता है जो इसको फिर से लेके आ सकता है 50,222 तक, और 222 को ब्रेकडाउन किया तो फिर से 50,055 तक आने का संभावना बन सकते हैं। देखिए मेरे को सुबह में लग रहा था कि हाँ थोड़ी बहुत नीचे जाने का कोशिश बन सकते हैं, मेरे को ऐसे ही देखिए मैं बार बार बोलता हूँ कि मैं जो ट्रेडर हूँ वो एक प्राइस एक्शन ट्रेडर हूँ, तो प्राइस मेरे को जैसे बुलाएगा, प्राइस मेरे को जैसे दिखाएगा तो ऐसे ही मैं ट्रेड करूंगा। सुबह सुबह मेरे को पी साइड में एक ट्रेड अच्छा खासा मिला, वहाँ पे मैंने प्रॉफिट बुक किया। उसके बाद मैंने सी साइड में यहाँ पे प्रॉफिट बुक किया थोड़ी बहुत क्वांटिटी में, और आ, मतलब सुबह में 60 पॉइंट का प्रॉफिट मिल गया था, और उसके बाद मेरे को प्रॉफिट मिला शायद थर्टी से फोर्टी पॉइंट का प्रॉफिट मिला। दो दोनों मैंने ट्रेड करके दो बार मैंने बेचा तो वहाँ से फोर्टी पॉइंट्स का प्रॉफिट मिल गया। तो देखिए अभी मैं थोड़े बहुत ठहरूंगा, थोड़े बहुत देखूंगा मार्केट को, और एक बजे एक डेढ़ बजे के बाद ही मैं ट्रेड लूंगा। अभी तो मैं ट्रेड नहीं लूंगा। देखिए यहाँ पे ब्रेकआउट हो रहा है, तो इस ब्रेकआउट में क्या होगा कि ये जाने का उम्मीद कहाँ तक है, 50,444 तक जाने का उम्मीद है। तो यहाँ पे देख लेना, देखिए ऑन मार्केट में आपको दिखा रहा हूँ कि ऑन मार्केट कैसे तरीके से मार्केट बिहेव करता है और बिहेवियरल जो स्ट्रक्चर है वो कैसे जाता है, ठीक है। तो इसको समझ लेंगे तो आपको दिन भी अच्छा जाएगा और उसके साथ साथ आपको मतलब आप सीख जाएंगे कि कैसे तरीके से मार्केट बिहेवियर करता है और कैसे तरीके से बिहेवियर हो सकता है। और इसके देखिए देखिए ये जो होने का कोशिश हो रहा है ना, देखिए ये हाई हाई हज का कितना था, फिफ्टी थाउजेंड लेवल का जो हाई था फोर फोर्टी फोर और फोर फोर्टी, तो फोर फोर्टी का निकलेगा तो यहाँ से थोड़े बहुत ऊपर जाने का कोशिश बन सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मेरे को जैसा लग रहा है कि अभी तो उतना ज़्यादा कुछ होगा नहीं, यहाँ पे थोड़े बहुत रुकना चाहिए। रुकने के बाद ये ऊपर जाएगा तो फोर फोर्टी फोर और फिफ्टी थाउजेंड फाइव डबल टू ये लेवल आ सकते हैं। तो चलिए, शायद आपको वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर करना, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। और उसके साथ साथ आप लोग चाहते हैं कि हमारे साथ लाइव ट्रेडिंग मेंटरशिप बैच में ज्वाइन होना चाहते हैं तो नीचे दिया लिंक, लिंक पे जाके आप लोग थाउजेंड कूपन कोड लगा के थाउजेंड रुपीज़ ऑफ भी मिल जाएगा, जो आपको पाँच हज़ार रुपये पड़ता था वो चार हज़ार रुपये में आपको हो जाएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मुलाकात होगी नया वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।